चलिए कुछ अलग तरीके से समझे कि निधि का बहुवचन शब्द क्या होता है। और आज की इस वीडियो के अंदर आपको निधि के बहुवचन शब्द के बारे में हम अच्छे से अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि बहुवचन किसे कहते हैं, ताकि आप निधि के बहुवचन शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि जिस शब्द के रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु के एक से अधिक होने का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। और वहीं पर अगर हम निधि के बहुवचन की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि निधि एक एकवचन होता है और निधि का बहुवचन शब्द निधियां होता है। यानी दोस्तों निधि का बहुवचन शब्द निधियां होता है और यह आपको अच्छी तरह से पता होना चाहिए और इन्हें अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ हो रही कि निधि का बहुवचन शब्द निधियां होता है। इसके अलावा दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि निधि किसे कहते हैं। निधि शब्द धन और धन संचयन के संदर्भ में प्रयुक्त होता है। यह शब्द संग्रहणीय धन, धनराशि, रुपया या किसी मूल्य क्षेत्र में जमा किए गए धन को दर्शाता है। इसके अलावा दोस्तों अब हम आपको एक बार फिर से बता देते हैं कि निधि का बहुवचन शब्द क्या होता है। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि निधि एक एकवचन होता है और निधि का बहुवचन शब्द निधियां होता है। यानी दोस्तों निधि का बहुवचन शब्द निधियां होता है और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है। तो एक बार आप भी हमारे साथ दोहराएं कि निधि का बहुवचन शब्द निधियां होता है। तो इस तरह से दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर आपने सीखा कि निधि का बहुवचन शब्द क्या होता है। अगर आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी प्राप्त हुई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।